bihar ped lagao paisa pao yojana में मिल रहे हैं साठ रुपया प्रति पेड़ लगाने में। तो bihar ped पाओ paisa pao yojana में bihar sarkar ने साठ रुपया प्रति पेड़ लगाने के लिए ये scheme निकाला गया है। हर एक पेड़ लगाने पे आपको साठ रुपया मिलेगा। paryavaran ko surakshit rakhne ke liye ped paudhe का होना अति आवश्यक है। bihar sarkar द्वारा paryavaran के संरक्षण एवं haryali को बढ़ावा देने के लिए एक नई yojana की शुरुआत की गई है, जिसका नाम है bihar ped lagao paisa pao yojana। इस yojana के माध्यम से आप पेड़ लगाकर साठ रुपये प्रति पेड़ की दर से आर्थिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं। bihar ped lagao paisa pao yojana के लाभ, इसके क्या क्या लाभ हैं? पहला है bihar ped lagao paisa pao yojana के मुख्य विशेषता यह है कि bihar के जिन किसानों के पास बेहद कम भूमि है या फिर पर्याप्त भूमि नहीं है, वह भी इस yojana के तहत आवेदन का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। जिन किसान के पास भूमि नहीं है या फिर कम भूमि है तो वो भी इस yojana का लाभ उठा सकते हैं। दूसरा है, लाभार्थी अपने जिले के van vibhaag से इस yojana के तहत मात्र दस रुपये के हिसाब से प्रति paudha खरीद सकते हैं। तो आपको paudha खरीदने के लिए वन जिले का van vibhaag जाना होगा, जहां से आपको हर एक पेड़ दस रुपये में मिलेगा। तीसरा है, van vibhaag से खरीदे गए पौधे तीन साल के बाद पेड़ का रूप ले लेंगे। तब अगर पचास परसेंट पर उनमें से सुरक्षित रह जाते हैं तो सरकार द्वारा लाभार्थी को साठ रुपये प्रति पेड़ की दर से आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। आप जो पेड़ लगाइएगा वो थोड़ा बड़ा हो जाएगा और उसमें से भी अगर आप जितने पेड़ खरीदे हैं, अगर पचास परसेंट तक, पचास प्रतिशत अगर पेड़ सुरक्षित रहता है तभी आपको साठ रुपया मिलेगा हर पेड़ का। चौथा है, bihar ped lagao paisa pao yojana के माध्यम से paryavaran को संरक्षण मिलेगा, राज्य में haryali को बढ़ावा मिलेगा। पांचवा है, यदि किसानों की फसल खराब हो जाती है तो ऐसी स्थिति में पेड़ों से आर्थिक लाभ कमाया जा सकेगा। bihar ped lagao paisa pao yojana के लिए पात्रता एवं मापदंड, तो क्या क्या पात्रता होना चाहिए आपके पास, तभी आप इस yojana का लाभ उठा पाएंगे। पहला है, इस yojana का लाभ प्राप्त करने के लिए आवेदक की उम्र 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए। दूसरा है, आवेदक को bihar का स्थायी निवासी होना चाहिए, कोई और स्टेट का नहीं। तीसरा है, bihar ped lagao paisa pao yojana के तहत किसान को कम से कम 25 पौधे खरीदने होंगे। चौथा है, इस yojana के तहत राज्य का कोई भी नागरिक आवेदन कर सकता है। bihar ped lagao paisa pao yojana 2022 के तहत आवेदन करने की प्रक्रिया, तो आप इसमें कैसे आवेदन कर सकते हैं? पहले आपको bihar ped lagao paisa pao yojana आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले अपने ज़िले के van vibhaag kaaryaalay में जाना होगा। उसके बाद van vibhaag kaaryaalay में जाकर आपको yojana हेतु aavedan form वहां से लेना होगा।
aavedan form प्राप्त करने के बाद आपको ध्यानपूर्वक पूछी गई आवश्यक जानकारी को दर्ज करना होगा। जो भी आपसे फॉर्म में पूछा जाएगा उसको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और फिर भरना है। सभी जानकारी दर्ज करने के बाद आपको आवेदक फॉर्म के साथ मांगे गए सभी दस्तावेज के साथ संलग्न करना होगा। तो जो भी दस्तावेज आपसे मांगे जाएंगे फॉर्म में, तो उस फॉर्म के साथ आपको उस दस्तावेज को अटैच कर देना है, जोड़ देना है। इसके बाद आपको aavedan form को जिले के van vibhaag में जहां से आपने aavedan form प्राप्त किया था वहीं जाकर जमा करना होगा और उसकी रसीद प्राप्त करनी होगी। तो जहां से आपने ये फॉर्म लिया था वहीं पे आपको भर के सबमिट कर देना है और उससे आपको एक रसीद ले लेना है, आप जो सबमिट किए फॉर्म। इस प्रकार आप bihar ped lagao paisa pao yojana के तहत ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं।